लास्ट शिक्स आवर्स मैं सोच रहा था कि इस टॉपिक पर बारे मैं कैसे बात करूँ आप बहुत सारे स्क्रिप्स बना लियें पर मुझे लगा कि चलो इस टॉपिक पर बारे में खुद दिल से जो वर्ड्स निकले उससे ही बात करते हैं आप मेरे words और sentence में मत जाएए, जाएए तो सिर्फ मेरे emotion पर, मैं क्या कहना चाता हूँ, इस topic को समझेए आगे आप सब, good morning everyone, अभी पोदो को पाने दे रहा हूँ, और आज कुछ बात करेंगे, कुछ discussion करेंगे, कुछ issues के बारे में, तो पहले पाने दे रहता हूँ इंडिया में फिलाल तीन topic बड़े ही train कर रहा है, एक तो है corona और lockdown, दूसरा है YouTube versus TikTok का जो controversy, और तीसरा है कि TikTok बेन होना चाहिए इंडिया में, अभी जो पहला तो जो point है, वो तो असके top level पे जाज चुका है, उसके बारे में में बात नहीं कर सकता, पर जो तीसरा point है, TikTok बेन क् सकता हूँ आप सब के सामने, और मैं जो भी opinion दूँगा, सायद आप भी agree करेंगे उस points के साथ, तो चलिए उसी के बारे में ही आज का ब्लॉग है, so hope आपको ये वीडियो अच्छा लगे, आप भी मेरे बातों से सहे मत होंगे, अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दे, comment लाइक कर ले, last 10 days से ये चल रहा है, टिक्टोक और यूट्व लड़ाई चल रहा है, दो तिन हो चुका है, वुबनेश्वर में एसे जोर का हवा चल रहा है, ये कोई साइकलोन हवा नहीं है, और टिक्टोक से कोई बंदा कुछ बोल लेता है, और यूट्यूब से कोई बं करते हैं, जो कि इंडिया में क्यों बंद होना चाहिए, या टिक्टोक को इंडिया में बैन करते ना चाहिए, अब टिक्टोक आपके बारे में बताओं तो 90% वीडियो सही है, ठिक्टाक है, जिसमें आप थोड़ा सा creativity देख सकते हैं, थोड़ा सा entertainment purpose में वो आपके लिए सह भी हो सकता है पर जो 10% वीडियो से वो मानों जैसे कि गंदीगी है टिक टोक पर और वो 10% में हमारे बच्चे भी आ जाते हैं चोटे-चोटे बच्चे भी आ जाते हैं जो कि दूसरों को देखके दूसरों के टिक टोक वीडियो देखके नेक्स लेवल की गलतिया कर लेते हैं अभी में कुछ दिन पहले एक वीडियो देख रहा था जिसमें तस या ग्यारा साल के बच्चे एक लड़का और एक लड़की बिहविंग लाइक बॉर्फ्रेंड और कुछ अजब सा एक वीडियो बनाया था लव एंड अफ डाट वीडियो पहली बार आप जब यह वीडियो देखेंगे सायद आप इसको एक एंटेटेंडमेंट वीडियो के हिसाब से नजर अंदाज कर सकते हैं पर अब इस वीडियो के डीप में अगर जाए तो यह सोचना पड़ेगा के यह बच्चे ऐसे वीडियो क्यों बनाएं कैसे इनके दिमाग में आया यह वीडियो क्या इनका वो उम्र है जो यह वीडियो वो बनाएं दूसरा पंड जो मैं बात करने वाला हूँ आप देख रहे होंगे कि टिक टो में बहुत सारे गाली देने वाला वीडियो भी है जिसमें बहुत सारे बच्चे भ की टिक टोक बेन होना चाहिए एंड एगेंड आप ये वीडियो अगर देखे तो पहली बार में आपको लगेगा कि ये एक एंटेटेंट्मेंट वीडियो है बच्चे गाली देते हुए देखकर पहुत सारे लोग एंजोई भी कर लेते हैं पर कही ना कहीं फिर से ये हमारे स सुसायटी और कल्चर को हेंपर करता है, सुसायटी को हर्ट करता है और इसके साथ साथ बच्चे भी आगे जाके इफेक्ट होते हैं विएवियर के चलते हुए या फिर ऐसे टिक टॉक वीडियो बनाते हुए आगे जाके वो कही ना कहीं अनकल्चर्ड प्रोफेस्शन को ब पड़ावा देना था और एक वीडियो आया था जिसमें लड़के रेप टेस को प्रमोट कर रहे हैं या फिर कुछ ऐसा ही कॉंसेप्ट बना रहे हैं यह हम देख के हम इतना कुछ जर्ज नहीं कर पाएंगे पर एगें यह हमारे सोसाइटी के एकनेस जाता है और भी बहुत सा था फ्रचलंजेस के करन्डौ आपने से बहुत सारे अब बहुत सारे यह बुद्ध को लेके बहुत सारे लोग गलत वीडियो बनाते हैं बच्चे जैसे वीडियो बनाने के लाइट नहीं है या फिर उनको तना आइडै नहीं होता है फर ऑभर ठाड़, पर सब्सक्राइब behind the scenes रहता है वो उनको idea देते हैं वो उनको encourage करते हैं इस type के video बनाने के लिए उनको एक entertainment लगता है ये इसलिए वो इस type के video बनाते हैं जो third person रहता है वो अपने फाइदे के लिए चाहे social media में popular होने के लिए या फिर उसका जो account है वो highlight होने के लिए वो ऐसा video बनाता हो ये नही content है ये social media है हमको pure and creative content चाहिए या फिर हमको entertainment चाहिए हमको entertainment ही मिलना चाहिए पर ये जो बाहियाद किसम के videos है TikTok पर या फिर मैं बता हूँ YouTube पर भी अगर भी जो है वो हटा दिया जाए फिलाल YouTube में तो it's like 97 या 98% तो जो गंदी वीडियो है वो जाच चुका है फिर भी कुछ-कुछ है और YouTube उसके काम कर रहा है पर मैं ये क्यों बोल रहा हूँ TikTok के उपर के आजकल TikTok इतना highlight हो चुका है घर-घर में हर किसी के mobile पर TikTok एप installed है और वो भी घर में बैटके एक दो बा जाता है घर-बेटकर बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाता है देखने के लिए इसलिए बहुत chances है कि हमारे जो बचे है इस वीडियो को देखे थोड़ा effect हो जाए या फिर इस वीडियो को देखे वो भी इस टाइप के वीडियो बनाने की सोच है इसलिए मैं TikTok को ये जाता है या फिर मुझको सारु खान या सलमान खान बनना होता है तो मैं TikTok पे चला जाता हूं कुछ डायलोग पे लिप सिंकिंग करके TikTok वीडियो बना लेता हूं या फिर कुछ सौंग पे एक्ट करके TikTok वीडियो बना लेता हूं पर जब मैं स्क्रोल करके देखता हूं वीड भी करेंगे मैरे साहिम्मत होंगे और आप भी चाहते होंगे कहीना कहीं यह सब ना हो तक पर ना हो tak एप हे Entertainment के लिए आप को सिर्फ एंटरेटेंटमेंट चाहिए ना कि इस तरह की गंदी विडियोज सो मेरे वीडियो में अगर कुछ आपको एफेक्टिव लगा या मेरे बातों में कुछ आपको अच्छा महसूस हुआ तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए आपके ओकिनियन दीजिए अगर आपको लगता है कि ये वीडियो शेयर होना चाहिए तो श झाल झाल